नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaryaa News. मैं हूं आपके साथ पल्लवी सिंह। रुक करेंगे राजस्थान की कुछ बड़ी खबरों की ओर। राजस्थान में कोरोना अब डरावना होता जा रहा है। यहाँ जितनी संख्या में टेस्टिंग बढ़ रही है, उससे कहीं ज्यादा मामले सामने आ रहे हैं। पांच दिन की रिपोर्ट देखी जाए तो राज्य में करीब पैंसठ फीसदी टेस्टिंग बढ़ी है, लेकिन केसों की संख्या में आठ सौ फीसदी का इजाफा हुआ है। राजस्थान में स्थिति ये हो चुकी है कि अब हर दस मिनट में तेरह मरीज पॉजिटिव मिल रहे हैं। इकतीस दिसंबर तक पॉजिटिविटी रेट शून्य दशमलव साठ फीसदी थी, वो अब बढ़कर तीन दशमलव तैंतीस फीसदी पहुंच गई है। मेडिकल हेल्थ डिपार्टमेंट के मुताबिक इकतीस दिसंबर को पूरे राजस्थान में करीब चौंतीस हजार लोगों को टेस्ट किया गया था, उनकी टेस्टिंग हुई थी। तब प्रदेश में कुल दो सौ आठ पॉजिटिव मरीज मिले थे। लेकिन पांच जनवरी को जब कोरोना टेस्टिंग की गई तो उसकी संख्या बढ़कर छप्पन हजार छह सौ हो गई। तो वहीं संक्रमित केसों की संख्या बढ़कर अब एक हजार आठ सौ तिरासी पहुंच गई है। राजस्थान में सबसे ज्यादा तेजी के साथ केस राजधानी जयपुर में सामने आ रहे हैं। विशेषज्ञों की माने तो यहां पर कम्युनिटी स्प्रेड होना शुरू हो गया है। यहां इकतीस दिसंबर को संक्रमण की दर दो दशमलव सत्रह फीसदी थी, जो कि अब बढ़कर नौ दशमलव दो नौ पर पहुंच गई है। इकतीस दिसंबर को जयपुर में करीब चार हजार पांच सौ बीस लोगों की टेस्टिंग की गई थी, जिसमें से अट्ठानवे की रिपोर्ट पॉजिटिव निकली थी। तो वहीं पांच जनवरी तक टेस्टिंग ढाई गुना से ज्यादा बढ़ाकर बारह हजार दो सौ चवालीस तक पहुंचा दी गई और इनमें से अब एक हजार एक सौ अड़तीस लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव निकली है। पांच जनवरी को जोधपुर में संक्रमण की दर करीब सात फीसदी रही। इसे देखते हुए सरकार ने बुधवार देर रात को दोनों शहरों से और दोनों शहरों के लिए अलग से गाइडलाइंस जारी कर दी हैं। भले ही कोरोना की तीसरी लहर ने प्रदेश में दस्तक दे दी हो, लेकिन अब भी राज्य में पांच जिले ऐसे हैं जो कोरोना से बचे हुए हैं। इन जिलों में पिछले कुछ दिनों से एक भी केस नहीं मिला है। इनमें जैसलमेर, जालौर, राजसमंद, बूंदी और बारां जिला शामिल है। इन जिलों में एक भी एक्टिव केस नहीं मिला है। और अक्सर अपने बयानों को लेकर सुर्खियों में रहने वाले बीजेपी के प्रदेश महामंत्री और रामगंज मंडी से विधायक मदन दिलावर ने एक बार फिर से कांग्रेस पर हमला बोला है। दिलावर ने एक वीडियो में बयान जारी करते हुए कहा है और कांग्रेस पर पीएम नरेंद्र मोदी की हत्या कराने का षड्यंत्र कराने का आरोप लगा दिया है। साथ ही देश और प्रदेश में कोरोना फैलाने के लिए दिसंबर में हुई कांग्रेस की रैली को जिम्मेदार बताया। उन्होंने ये भी कहा कि हिंदुस्तान भर को नुकसान पहुंचाने, कोरोना रोगी बनाने और कोरोना के मरवाने के षड्यंत्र किया गया है। इस दौरान मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की भूमिका पर भी सवाल उठाए गए। इसकी जांच करके इनको जेल में डाल देना चाहिए। मदन दिलावर ने ये बयान देते हुए कहा कि पांच जनवरी को पीएम मोदी पंजाब के फिरोजपुर में किसान की सभा को संबोधित करने जाने वाले थे। जानबूझ करके पंजाब के मुख्यमंत्री, डीजीपी, चीफ सेक्रेटरी, अगवानी पर नहीं आए और इससे साफ लगता है कि ये षड्यंत्र था। मुख्यमंत्री ने उनकी सुरक्षा व्यवस्था भी नहीं की। लोगों को बेवकूफ बनाने के लिए प्रधानमंत्री के काफिले में चीफ सेक्रेटरी, डीजीपी की खाली कार चलती रही ताकि बताया जा सके कि हमारी उपस्थिति थी। ये बहुत ही गंभीर मामला है। कांग्रेस से योजनाबद्ध तरीके से पंजाब के मुख्यमंत्री को निर्देश दिए गए कि तुम सुरक्षा मत देना, जो भाड़े के गुंडे हैं उनको षड्यंत्र में शामिल करना ताकि वो प्रधानमंत्री की हत्या कर सके। इसके लिए उन्होंने किसी प्रकार की सुरक्षा नहीं दी। दिलावर ने आगे कहा है कि प्रदेश के मुखिया अशोक गहलोत राजस्थान को बर्बाद करना चाहते हैं, इसीलिए उन्होंने दिसंबर में कोरोना कांग्रेस की एक रैली की और देश भर से लोगों को बिना जांच के ही प्रदेश में बुलाया। रैली में उन प्रदेशों से लोगों को बुलाया गया जहां कोरोना के केस ज्यादा थे। रैली के बाद देश और प्रदेश में एकदम से कोरोना और ओमिक्रॉन के मरीज बढ़ रहे हैं।